नमस्ते मोदी जी नवस्कार भई एनाई वालों को नमस्ते ये अफका आपने समय दिया हमें इतने व्यस्त टाइम पर बहुत शुक्रिया है एनाई के तो दर्शकों की संख्या भाती-भाती की हैं तो उन सभी दर्शकों को नमन नमस्कार मोदी जी अब लगबग आखरी दौर आ गया है चुनाव का क्या जो आपने लक्ष तेह किया था चार्सो पार का आपको लगता है कि वह पार हो रहा है क्योंकि विपक्स तो कद्मिंस ने कि ऐसा नहीं हो रहा है वो कह रहे हैं कि 220-240 होगा आखरी दौर शब्द प्रवग की आपने मुझे उसमें बहुत सी चीजे नजार आ रही है एक हमारा एक नया दौर शुरू होगा उसका उसके अंदर संकेत है दूसरा जो लोग बड़े सपने देख करके बड़े वादे कर रहे थे है उनके लिए भी आखरी दौर है तो चुनाव का अखरी दौर ऐसा है इतना नहीं उनकी स्थित्यों का भी आखरी दौर है प्रदान मंत्री जी अरक्षन इतना बड़ा मेरे स्थी स्थी और अत्ती पिछरे भाई बेहनों को क्योंकि इनको अंधिरे में रख करके यह लोग लूट चला रहे हैं और चुनाव एक ऐसा समय है कि जो सबसे बड़ा संकट आ रहा है उससे देश वाच्छों को मुझे जागरूत करना चाहिए और इसलिए मैं आगरह पुर्वक जनता जनादन को समझा रहा हूं क्योंकि यह दो चीज़े हो रही है एक भारत के सम्विधान की मुल्भावना का हनन हो रहा है सम्विधान की मर्यादाओं को तार तार कर दिया जा रहा है और वो भी अपनी वोट बेंग की राजनीती के लिए अब मुझे याद है मैंने हाउस में कभी कॉंग्रेस के नेताओं को सुना तो यह कहते थे कि यह प्राइबिटाइशन कर रहे हैं आप तो आप आरक्षन मिटा देना चाहते हैं अब रियालिटी तो है निए गभबाई जी कर रहे हैं लेकिन मेरे सामने आया कि जो लोग इतने बड़े दलीतों के हितेशी अपने आपको कहते हैं आदिवासियों के हितेशी कहते हैं बे हकीकत में उनके घोर दुश्मन हैं इन्हों ने रात और रात एजुकेशनल इंस्टुटूशन को माइनोरिटी इंस्टूशन बना दिया माइनोरिटी इंस्टूशन बना दिया तो उन्होंने आरक्षन उसमें खत्म कर दिया अब उनके अधिकार शित्र में नहीं था वैसा एक नियम बदल दिया उन्होंने और युनिवर्सिटी तक को माइनोरिटी स्टूशन दे लिया अब दिल्ली में ही जाम्या मेलिया जो उन्होंने माइनोरिटी बनाते उसमें सारे आरक्षन खत्म हो गई एडमिशन में भी नहीं नौक्री में भी नहीं और बाद में तो चीज़े उभर करके आई कि करीब करीब दस हजार ऐसी इंस्टिटूशन से जिसको इस प्रकार से आरक्षन के जो एसी एस्टी ओबीसी का अधिकार था वो पिछले दरवाजे से उसको चीन लिया गया है संविधान की पिट में छोड़ा भाका दिया है बाबा साहब अंबेड करने जिस सपने से यह विवस्था खड़ी की थी उसको इन्होंने वोट बेंक के लिए गिर भी रख दिया तो यह यह चिंता जनक बाते मेरे सामने जब आई तब मुझे लगा कि मेरा दाई तो बनता ह है कि मैं देश को अवगव इतने में इनका मैनिफेस्टों आया कि इस मैनिफेस्टों ने और चौका दिया और इसलिए मैंने पहला मैनिफेस्टों पर देखते ही मेरा पहला कॉमेंट था कि यह मैनिफेस्टों पर मुस्लिम लिख की छबी है तो दो तिन दिन तो उनको लग जैसे इस देश में वो यह कहें कि हम खेल कुद में भी माइनोरिटी के लिए कोटा फिक्स करेंगे आज पंजाब के मेरे बच्चे जो खेल जगत के अंदर बहुत अच्छा कर रहे हैं बंगाल के मेरे नवजवान फुटबॉल में बहुत अच्छा कर रहे हैं उत्तरप्रदेश के हमारे नवजवान जो अफिलेट्स में अच्छा कर रहे हैं अब वो अपनी जवानी उसमें खपा देते दस बारा साल की उमर से लेकर के 25-30 साल की उमर तक पहुँच रहे था कि लोग इतना तप करते हैं जी तपते हैं सरी को तपाते हैं खिलाड़ी ऐसा नहीं बनता है जी और सुबह रात को निन नहीं आती सुबह चार बज़े उड़कर के चले जाते हैं अब कहते नहीं ये माइनोरिटी के लिए कोटा होगा तो मेहनत करने वाला मेरा नवजवान जाएगा कहां जी उनका क्या होगा दूसरा उन्होंने कहा कि देश में अब जो टेंडर होंगे उस टेंडर में भी वे कि माइनोरिटी के लिए आरक्षन करेंगे मतलब यह हुआ कि आज मान लीजे कोई कहीं पर बहुत बड़ा महत्वपर्ण ब्रीज बन रहा है उस ब्रीज बहें पुझे बुगा तो जिसके पास ट्रैक रेक रेकॉड है कि जिसके पास सउसाधन है जिक से पास पैसके है जो पर्फॉर्म कर सकता है उसकी पूरी समय औहों कमपोटिशन होती या करते यह कहते नहीं आप मुझे बताईए अगर इसी प्रकार से सिर्फ धर्म के आधार पर कोटा दे जेंगे वो ब्रीज बनेगा लोग मारे जाएंगे तो कौन जिम्मेबार होगा क्या बोट बेंग के लिए आप आने वाली पीडियों को भी तबाह करना चाहते हैं तो यह ऐसे विशे थे जो कॉंग्रेस ने अपनी बोट बेंग के खातीर चाहिं बेदान में उतारे तम मेरा करतव बनता है मैं दलीद भाईओं के अधिकार के लिए लड़ों मेरे आदिवासी भाई बहनों के अधिकार के लिए लड़ों तो यहें पर्सेप्श्र मना जा रहा है कि आप आये तो बिलकुल अरक्शन हीald कर देंगेए अंग क्या बोलेंगे इन्हों ने यह पाप कर दिया है उसके खिलाब मैं बोल रहा हूं इतले उनको जुट बोलने के लिए सी चीज़ का उपयोग करना पड़ रहा है अभी कॉलकाता ही कोट का सर एक ओडर आया है जिसमें 2010 के बाद जितने OBC सेटिफिकेट बैंड़े उसको की सुप्रिम कौट ने तक मैं हार गए है कोट ने उसको रजयक्त कर दिया कृकि संभिधान अलव करता नहीं है तो इन्हों ने चालागए करके पिछले दर्वाजे से खेल शुरू किया और पिछले दर्वाजे से खेल शुरू करने के लिए इन लोगों ने रातो रात मुसल्मान की सभी जात्यों को उभी से बना दिया सबी जातियों को बीसी बना करके जो बीसी का हग था वो रातो रात डाका डाल दिया लूट लिया और इसके खिलाप चुनाओं की सरगर्मी चल रही है तब हम तो बोली रहे थे कभी यह हो रहा है करनाटक में हुआ है मैंने बताया था हम बंगाल के लिए भी बोल चुके थे लेकिन जब हाई कोड का जज्जमेंट आ गया तब यह साफ हो गया कि इतना बड़ा धोका हो रहा है लेकिन इससे भी दुरभागी की बात है कि इतना बड़ा वोट बैंक की राजनीती करने के लिए वे अब इनको भी गाली दे रहे है जुड़ी शेली को गाली दे रहे है नियाए पाली का को गाली दे रहे हैं और वो यहां तक कह रहे हैं कि कुछ भी हो जाएं हम कौड की बात मानने वाले नहीं है कि यह जो सिती है वो किसी भी हालत में स्विकारियन नहीं हो सकती है केजरिवाव जी अभी जब जेल से बाहर आए तो उन्होंने कहा कि प्रधान मंत्री जी ही तै करते हैं कि कौन जेल जाएगा वो कहते हैं सोरेन को और मुझे उनके इशारे पे जेल में डाला गया अच्छा होगा यह लोग समिधान पढ़ ले देश के कानून नियम पढ़ सब्सक्राइब देखने हैं कि एक पर्सनल अटेक्स बहुत हो रहे हैं लाइक आप पर भी कई बातें बोली गई है और आपकी तरफ से भी कुछ लोगों कुछ बोला गया है तो पर्सनल अटेक्स किस लिए इस लिए यह यह शैली नहीं होने चाहिए जहां तक मोदी का सवा है मैं तो पिछले 24 साल से गालिया खाखाखा करके गाली प्रूफ हो गया हूं मौत का सवधागर किसने कहा था गंदी नाली का केड़ा किसने कहा था और मेरे यह तो पार्लामेंट एक दिन हमारे एक साथी ने हिसाब लगाया था 101 गालिया गिना ही थी तो चुनाव या चु के हैं कि गालिया देना अब सब्द बोलना यह उनके शायद जहन में हैं उनके स्वभाव में हो गया है प्राद्वंति जी एक आरोप विपक्ष और लगा रहा है कि एडी आईटी सीबी आई इसका इस्तेमाल किया जा रहा है विरोधियों को दबाने के लिए मेरा मिडिया क रहें कि भी सरकार के लिए क्या सवाल पूछने चाहिए प्रदान मंत्री को क्या सवाल पूछना चाहिए जो कुड़ा कज्रा फैंक रहा है उसको पूछो नहीं उसकी आपकी हिम्मत नहीं है लेकिन वो जो कुड़ा कज्रा फैंकते हैं वो कुड़ा कज्रा लेकर क्या मेरे कर दूंगा और उसमें से देश के लिए कुछ अच्छी चीज़े पैदा कर दूँगा इसलिए वो तो मैं करूंगा लेकिन कि सरकार क्या करते हैं प्रधार आज गाउं के सरपंच को चेक बुक पर सही करने का अधिकार होता है देश के प्रधानमेद्री को नहीं है कि इतना नौलेज नहीं है लोगों को देश के प्रधानमेद्री के पांथ इस प्रधार का कोई अधिकार नहीं होता है मोधी सरकार का मेंडेट क्या है मोधी सरकार ने अपने अपसरों को कहा है कि मेरी सरकार करप्शन के विशे में जीरो टॉलरंस अब यह दप्तर के अंदर बैटे विए लोगों का काम है कि उसको लागू करें और सच मुझ में तो किसी जमाने में दस साल में मनमोन सिंगी के सरकार थी 34 लाग रुपया पकड़ी गए थे 34 लाग रुपया मतला भी एक स्कूल बैग में आप आ जाए वर्तमान में दस साल में 22 करोड रुपया पकड़ा है ये तो टीवी पर दिखता है कि ये तो कोई जूदबाजी हो से हो नहीं सकती है अब जो द्वाइस सो करोड देश को वापित लाया है यह उसका सम्मान होना चैएक उसको गाली गलोज होना चाहिए तो गाली गलोज कौन करता है जिस जिसके जेब में से गया है जिसने चोरी करकर के इखटा किया था वो पकड़ा गया वो चिला रहा है इसका मतलब यह जो चोर पकड़ी जा रहे हैं इसमें जिसकी भागीदारी होगी वो चिलाएगा थोड़े से अलग मुद्धे पर आते हैं कश्मीर में इस बार देख रहे है रिकोर्ट रोटींग हो रही है ऐसे एस इस अलागों में रिकोर्ट वोटिंग हो रही है जहाँ पर आपका क्या आंकलन है आप कैसे देखते ह है उसके संदर्व में सबसे तो पहले मैं मेरे देश के न्याय तंत्र को प्राथना करना चाद कि अगर सरकार किसी काम को करने के लिए कि उसकर एक इस होती है अब उसके लिए कभी मुझे इंटरनेट बन करना पड़ा कोई NGO कॉड चला गया और वो बड़ा कॉड के इंदर बड़ा इशू बन गया आज समझे कि बले मैंने कुछ समय के लिए इंटरनेट बन किया था लेकिन आज बड़े गर्व के साथ महां के बच्चे कहते हैं कि पांच साल से इंटरनेट बन नहीं हुआ है पांच साल से हमें सब सुविधाई मिल रही है कुछ दिन तकलिव हुई लेकिन अच्छे काम के लिए हुई थी अब वो अदालत के अंदर जब विवादों में चड़ जाता है तब चीजें गड़ बड़ा जाती है तो ऐसे जो एंजियो हैं जिन्होंने अदालतों के भरों से लड़ाई लड़ना शुरू किया है एक तो देश को उनसे बचाना बहुत जरूरी है दूसरा वहां का सामान ने मानवी जब मतदान करता है तब वो सिर्फ किसी को जिताता है इसा नहीं है जी मतदान करता है मतलब भारत के सम्विधान को गले लगाता है मतदान करता है तब भारत की सरकार बनाने में वो गर्व के साथ भागीदारी करता है मद्दान करता है मतलब कि भारत के सार्व भवमत्व के पती अपना समर्पन व्यक्ता करता है दूसरा उनको विश्वास हुआ यह सरकार ऐसी है कि जहां फैरनेस है हम भरोसा कर सकते हैं कि यह सही होगा और जब उसको विश्वास हो जाता है कि यह कोई हेरा फेरी नहीं हो रही है तो वो पक्का बोड करने के लिए उस्षा से आता है और उसका परणाब है कि आज मत्दान यहने 40-40 साल के रेकॉर्ड टूट चुके है मेरे लिए की मेरे कश्मीर के मेरे भाइबहन मेरे परिवार जन उम्मक और उस्षा के साथ मत्दान के लिए आगे आए कि उन्होंने मत्दान करके दुन्या को एक मैसेज दे दिया है जो लोग आशंक आए करते थे उनको को एक मैसेज दे दिया है सर यह क्या विंडिकेशन है 370 को आपने हटाया इससे क्या लगता है कि आपका विंडिकेशन है कि जिस तरह से पांच चार परिवारों का एजन्डा था यह न कश्मीर की जंता का एजन्डा था न देश के लोगों का एजन्डा यह अपने फाइदे के लिए यह 370 की ऐसी दिवार बना के बैठे थे ताकि कोई जौंक न पाए और कहते थे 370 हटेगी तो आग लग जाएगी वो कहते थे 370 हटेगी तो कश्मीर चला जाएगा आज यह सत्य हो गया कि 370 हटने के बाद जादा एक ताकि अनुभूती हो रही है कश्मीर के लोगों का अपनापन जादा बढ़ रहा है और इसलिए इसक्या सीधा प्रणाम चुनावा मे भी दिखाई देता है तूरिजम में दिखाई दे रहा है जी ट्वेंटी समीट महां होती है बड़े शांत से कश्मीर ने उनका स्वागत के रहा पुली दुनिया का और इसलिए कैसे जूठी दिवारे खड़ी करकर के देश को टुकड़ों में देखा गया इसका यह उदान तो क्या लगता है कि देश में जो वेल्ट क्रेटर्स हैं उन पर राजनिती होनी चाहिए मैं फिर कहता हूं जो लोग एक कुड़ा कच्रा फैक रहे हैं उनको पूछो यह तुम कहां से लाए हो उनसे बात करो भाई आप उनसे तो कुछ पूछते नहीं हो और इसलिए मैं सम उन्होंने कई मुद्दों पर आपको सपोर्ट किया अब आप लोगों का अलाइंस नहीं है और आपस में एक दूसरे से लड़ रहे हैं किस तरह से आप देखते हैं हिंदुस्तान के सभी राजनितिक दलों के नेताओं के साथ हमारे समथ अच्छे ही हैं और लोग तंत्र मे हमारी दुश्मन ही नहीं होती है समथ अच्छे होने ही चाहिए अब सवाल यह है कि मैं मेरे सबंदों को समालू कि उड़िशा के भाग्य की चिंता करू तब मैंने रास्ता चुना कि मैं उड़िशा के उजवल भविश्यकर के लिए अपने आपको खपा दूंगा उसके लि तुझे किसी की दुश्मन ही नहीं है लेकिन 25 साल से उड़िशा में प्रगति नहीं हो और सब्से बड़ी चिंता ऐसी है कि कुछ एक ऐसी टोली है जिसने पूरे उड़िशा की ववस्ता को कब्जा कर लिया है ऐसा लगता है पूरी ववस्ता को बंदक बना दिया है और कि अस्मिता का सवाल है इतने प्राकृतिक समसाधन है उड़िशा के पास एक समरुद्ध राज्य के गरीब लोग देखकर के दुख होता है हिंदुस्तान के समरुद्ध राज्यों में उड़िशा है इतनी प्राकृतिक संपदा है और हिंदुस्तान के गरीब लोगों के र वाला है सरकार बदल रही है मैंने कहा है कि उडिशा की वर्तमान सरकार की एक्पारी डेट चार जून है और दस जून को बीजेपी का मुख्यमंत्री उडिशा में शपत लेगा मोधी जी बंगाल में भी ताबर तोड एक टक्कर की लड़ाई चल रही है आपके भी बहुत है एक बार उनको वेरिफाय करना दे कर देना चाहिए कि वह कहां से रिपोर्टिंग आपको भेजते हैं कि बंगाल के चुनाओं में टीम सी पार्टी अस्तित्व की लड़ाई लड़ रही है आपने देखा होगा पिछली के चुनाओं में हम तीन थे तीन में से बंगाल की जनता ने हमें असी बना पर पहुंचा दिया हमें लोगसभा के अंदर भारी बहुमत पिछले चुनाओं में मिला था इस बार पूरे हिंदुस्तान में तो बेस परफॉर्मिंग स्टेट को होगा तो पस्चिम मंगाल होने वाला है बारतिये जनता पार्टी को सरवादीक चुनाओ एक तरफा है जनता जनारदन उसको लीड कर रही है और उसके कारण सरकार में बैठे लिए लोग टीमसी के लोग बोखलाए हुए हैं लगातार हत्याइं हो रहे हैं हमले हो रहे हैं भाजबा काहरकरताओं को चुनाओं के पहले जेलों में बंद कर दिया जा रहा ह यह सारे जुल्मों के बावजुद भी मतदान भी जनता जयदा कर रही है और वोट भी जादा हो रहा है। मुझे जी आपका आपके साफ से तो लगभग आपका तया है आना और सबको लगता है ज्यादा तर लोग आपको प्रेडिक कर रहे हैं कि आप वापेस आ रहे हैं तो मोडी 3.0 में यह देश क्या उमीदे रखे आपसे क्या प्राइटीज होंगी विक्षिद भारत बहुत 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 दन्यवाद भाईया नमस्कार